Hello everyone, welcome to abhipedia. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, your reasoning mentor. और SSC CGL के लिए जो हमारी सीरीज चली है जिसमें कि हम डिस्कस कर रहे थे टॉपिक वाइज, हम दो दो तीन तीन पार्ट में इसमें डिस्कस कर रहे हैं। जो अलग अलग आपके रह रहे हैं, जैसे टॉपिक अभी हम जो लेटेस्ट हम टॉपिक करें that is blood relation, ठीक है। इसका आपका थर्ड पार्ट है, थर्ड लेक्चर है, ठीक है। इसके बाद भी एक और वीडियो आएगी जिसमें कि हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मतलब मिक्स्ड फॉर्म में करेंगे, जिसमें कि अलग अलग तरह के जितने भी मैंने आपको टॉपिक करवाए वो सभी उसमें इंक्लूडेड होंगे, ठीक है। तो ये फिफ्थ जो है लेक्चर है आज हमारे जो सीरीज़ का, ठीक है। I hope आप इसको अच्छे से फॉलो कर रहे होंगे। अगर आप जो है एसएससी की बात करें, SSC CGL की, सीएचएसएल की, सीपीओ की, एमटीएस की, तो इन सभी में मैंने आपको बताया कि ये ब्लड रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, जिसमें कि जो टॉपिक्स रहते हैं आपके वो पॉइंटिंग टू, ठीक है, ये टाइप ऑफ क्वेश्चन है पॉइंटिंग टू। दूसरा रहता है कोडेड फॉर्म में। और आप देखिए अगर एग्जाम को अगर आपने पी वाई क्यूज को अच्छे से फॉलो कर रहे हैं तो कोडेड फॉर्म में जो है ब्लड रिलेशन आपको देखने को मिलेगा। और तीसरा जो रहता है आपका डायग्राम बेस्ड, जो कि आज हम डिस्कस करेंगे इसमें डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट सेशन भी आप जो है अच्छे से गो थ्रू करें, जो भी मैं आपको नेक्स्ट सेशन करवाऊंगा जिसमें कि हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, ताकि आपको एज it is exam में जब भी क्वेश्चन आए तो आप उसको अच्छे से कर पाओ। ओके, तो चलिए हम शुरू करते हैं सेशन को। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे व्हाट्सएप चैनल से नहीं जुड़े हैं, व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और बायो में मिल जाएगा। क्योंकि देखिए क्या होता है, बच्चों के बहुत सारे डाउट्स रहते हैं, बहुत सारे उनकी क्वेरीज रहती हैं, तो आप पूछना पूछना चाहते हैं अपने कंसर्न टीचर से, तो डायरेक्टली पूछ सकते हैं अपने टीचर से व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप पे, ठीक है। तो आप इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, क्योंकि डायग्राम बेस्ड मैंने आपको बताया तो मैं थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ। देखो आपको क्वेश्चन को कैसे करना, आपको क्वेश्चन में देखना है कि इसमें जनरेशन कितनी बन रही हैं। तो जनरेशन जो है उसमें ग्रैंड पेरेंट्स की जनरेशन, इसमें कौन कौन से रहते हैं ग्रैंड पेरेंट्स में, दादा दादी नाना नानी। पेरेंट्स की जनरेशन में कौन कौन से पर्सन रहते हैं, पेरेंट्स में जो रहते हैं, पेरेंट्स की जनरेशन की बात हो, पेरेंट्स में दो ही आएंगे ना, माता और पिता, बट जनरेशन में जो होंगे उनके ब्रदर सिस्टर कज़न वगैरह सभी आएंगे, ठीक है। और जो है चिल्ड्रन की जनरेशन में आप अपने आप को कंसीडर करो, जैसे आप लोग, आपके ब्रदर सिस्टर, आपके कज़न वगैरह सभी इसी जनरेशन में, ठीक है। तो ये हमारा जनरेशन बेस्ड रहेगा और ज़्यादातर आपको तीन ही जनरेशन के क्वेश्चन आते हैं, बट आपको हो सकता है कि इसमें ज़्यादा भी बन जाए क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए मैं आपको क्वेश्चन पे ही लेके चलता हूँ। देखिए यहाँ पे गिवन है, in a family, in a joint family there are There are father, mother, three married sons and one unmarried daughter. तो देखिए किस तरह से बना। फादर और मदर तो आगे मान लीजिए ये एफ आ गया और ये एम आ गया। मैरिड कपल को हम इस डबल लाइन से मेंशन कर देंगे। फादर मतलब प्लस, मदर मतलब इसमें फीमेल, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ रहा है, इनके जो सन है, इनके हैं तीन सन्स, तीन सन है, तीन की मैरिज हुई है। तो आप ऐसे लेके चल सकते हैं इसमें कि सन वन, ठीक है, सन टू और सन थ्री। और मैरिड है तो क्या आएगा, इनकी वाइफ बनेगी, इसकी वाइफ थ्री, वाइफ टू और वाइफ वन। और अनमैरिड एक डॉटर भी है, तो डॉटर अनमैरिड है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये डॉटर बन जाएगी इनकी डॉटर, इन दोनों की। आगे है two have two daughters and each and one has one a son. दो के दो डॉटर्स हैं, इन दोनों के दो डॉटर्स हैं। इसमें हम डी वन, ठीक है, डी डी कर देते हैं। और इसमें भी क्या आएगा, दो के दो डॉटर हैं हर एक के और एक का एक सन है, ठीक है। Two have two daughter each and one has one son, a son. How many females member are there in the family, कितनी फीमेल है। तो आप देख सकते हैं एक तो मदर है, एक डॉटर है, फिर दो, तीन, चार, पाँच, जो है छः, सात, आठ, नौ, तो नौ टोटल मेंबर्स बनते हैं जो कि फीमेल बन रही है। ज्वाइंट फैमिली की बात हो रही थी यहाँ पे, ठीक है जी। I hope आपको ये क्वेश्चन गो थ्रू अच्छे से हो चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए ये भी इसी तरह का क्वेश्चन है, थोड़ा सा उसी तरह का है। गिवन है इसमें A B C D E F G are members in a family consisting of four adults and three children. चार अडल्ट है, तीन चिल्ड्रन है, तो क्या बन सकता है? चार अडल्ट मतलब ग्रैंड पेरेंट्स, पेरेंट्स, वो दो कपल बन गए, ठीक है। तो उसमें से चार पर्सन बन जाए, तीन चिल्ड्रन भी बन सकते हैं इसमें। ऐसा भी हो सकता है दो ब्रदर हों, उनके वाइफ बन जाए, ऐसा भी हो सकता है एक ब्रदर एक सिस्टर, और जो मैरिड कपल हों वो उन्हीं में से। तो बताया गया है two of whom F and G are girls, जिनमें से दो तीन चिल्ड्रन में से दो जो हैं वो क्या हैं, गर्ल्स हैं। दो चिल्ड्रन एफ और जी क्या है, गर्ल्स हैं। इस इंफॉर्मेशन को आप ऐसे लिख सकते हैं कि एफ और जी दोनों फीमेल्स हैं। A and D are brothers and A is the doctor. A और डी ब्रदर्स हैं, ए और डी ब्रदर्स हैं, और ए क्या है इसमें, डॉक्टर है, ठीक है। E is an engineer married to one of the brothers. E engineer है और एक ब्रदर से मैरिड है, तो इसमें से ब्रदर जो है, ब्रदर से मैरिड कोई भी आ सकता है। एंड हैज़ टू चिल्ड्रन, उसके दो चिल्ड्रन है। दो चिल्ड्रन है मतलब क्या हो सकता है उसमें कि तीन चिल्ड्रन में से दो उसके होंगे, एक दू, दूसरा जो कपल बनेगा उसका एक चिल्ड्रन बनेगा, ठीक है, एक जो है चाइल्ड बनेगा। B is married to D, बी की मैरिज जो है डी से हुई है, B is married to D, ठीक है, और इनका जो चाइल्ड है वो कौन है, वो है G, G is their child. G क्या है, एक फीमेल, ठीक है। तो उसमें से क्या बोला, तीन चिल्ड्रन हैं, two of whom are girls, दो गर्ल्स हैं, कौन सी, एफ और जी। तो इसका मीनिंग है कि इसमें से जो ई है वो इंजीनियर है, और इंजीनियर की शादी किससे हुई है, इंजीनियर की शादी हुई है डॉक्टर से, और इनके जो हैं दो चिल्ड्रन है जिसमें कि एफ एक फीमेल बन जाएगी और दूसरा जो पर्सन रहेगा, देखिए यहाँ पे कौन सा रहता है, ए बी सी, तो सी रहता है इसमें, सी एक जो है इसमें मेल बनेगा। तो आप देख सकते हैं इसमें पूछा गया हु इज सी, सी क्या है, सी बनेगा एफ का ब्रदर, तो एफ्स ब्रदर, ठीक है, या आप देखिए ई का सन, ए का सन, यस ए का सन बन रहा है, तो ये इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। बस हमें फाइंड आउट करना था, कोई ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं बनते, डुएबल होते हैं अगर आप अच्छे से बेसिक कॉन्सेप्ट को गो थ्रू करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, Suket has three daughters and each daughter has a brother. Suket के तीन डॉटर्स हैं और हर एक डॉटर के एक ब्रदर है। सुकेत ये आ गया, इसके तीन डॉटर है, daughter one, daughter two and daughter three, और हर एक डॉटर के एक ब्रदर है। तो हर एक डॉटर का एक ब्रदर मतलब एक ही ब्रदर होगा, इनका एक ही ब्रदर है, ठीक है। तो अभी इसमें पूछा how many male members are there in the family, कितने मेल मेंबर, एक ये बना, एक ये बना, ठीक है, इसका भी एक ब्रदर है, इसका भी एक ब्रदर है, इसका भी एक ब्रदर है, बस, ठीक है। तो कितने बने इसमें, दो मेल मेंबर बनते हैं फैमिली। फीमेल की बात करें तो इसमें सिर्फ तीन के बारे में ही मेंशन किए गए। नेक्स्ट है इसमें in a family of five P is father of R, P father है आर का, एस इज क्यू सन। देखो पांच लोग हैं, पी फादर है आर का, एस क्यू का सन है, S is son of Q, Q का सन है S, S is sister of R, S is sister of R, S is Q son, S has a sister, S has a sister R, S की सिस्टर है आर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बन गया, therefore if U and P as brother, अगर यू और पी ब्रदर हों, यू और पी ब्रदर हैं, तो यहाँ पे क्या बनेगा, इसकी मदर है ये, इसकी भी मदर बनेगी। देखो इसका फादर था, इसका भी फादर बनेगा, ऑब्वियसली दूसरा जो पेरेंट होगा वो मदर ही बनेगी। तो इसमें क्या बना, देन अगर यू अगर पी का ब्रदर हो, then what is the relation of Q and U as follow. Q और यू का जो है रिलेशन क्या बना, क्यू और यू का, तो एक बनेगा देवर, एक बनेगी भाभी, इसके भाई की वाइफ है, देवर भाभी मतलब देखिए यहाँ पे Q is sister in law of U, yes ये बन रहा है, Q sister in law of U. Q is brother in law, ये नहीं बनेगा, U is wife of Q नहीं, क्यू इज डॉटर नहीं, ये भी नहीं बनता, तो कौन सा आएगा इसमें से, ये थर्ड हमारा आंसर बन रहा है। देखिए अब इस क्वेश्चन में देखिए, A is the brother of B, A is the brother of C, A brother है बी का और ए ही ब्रदर किसका है, सी का। To find what is the relationship of B and C, what minimum information from the following is necessary. Minimum कम से कम हमें इंफॉर्मेशन क्या चाहिए, क्योंकि एक दूसरे के क्या है, दोनों के जो है हमें जेंडर चाहिए ना, इसका भी जेंडर चाहिए और इसका भी जेंडर चाहिए, दोनों का ही हमें जेंडर चाहिए, ठीक है। किसी एक का जेंडर पता करेंगे तो दूसरे का हम नहीं बता सकते। देखो ये सी, सी जो है बी का ब्रदर भी हो सकता है, सिस्टर भी, ऑब्वियसली इसमें बी भी क्या है, इसका ब्रदर या सिस्टर दोनों में से कोई भी एक बन सकता है। तो अब अगर आपको दोनों जो है मिल रहे हैं इसमें, तो इसका मीनिंग क्या है, both one and two are required to answer the question, ठीक है, दोनों की ही हमें, अ, जो है नेसेसरी है। अब ये क्वेश्चन है यहाँ पे गिवन है कि Mohan is the son of Arun father sister. देखो थोड़ा सा इसमें लेंथी इसमें बताया कि मोहन कौन है, अरुण के, अरुण का जो फादर है, फादर को हम यहाँ पे प्लस कर लेते हैं, फादर की सिस्टर का, तो मतलब अरुण की बुआ का बेटा क्या है, मोहन, मोहन। फिर है Prakash is son of Reva who is mother of Vikas and grandmother of Arun, ठीक है। तो प्रकाश जो है अरुण की, सॉरी इसमें रेवा जो है वो अरुण की ग्रैंड मदर है, मतलब इसके फादर की मदर हो सकता है, ठीक है, या इसकी मदर की भी मदर हो सकती है, बट अब, अब हम, हमें देखना है, ऐसे हमने बना लिया इसमें। तो प्रकाश जो है सन है रेवा का, जो कि मदर है विकास की, जो विकास की मदर है, मतलब इसका एक सन जो है विकास है, एक है प्रकाश, तो इनमें से कोई भी एक जो है विकास या प्रकाश बन सकता है। फिर है Pranav is the father of Neela and grandfather of Mohan. Pranav Neela का फादर है और ग्रैंड फादर है मोहन का, ठीक है। और Reva is the wife of Pranav, Reva Pranav की वाइफ है, ठीक है, रेवा प्रणव की वाइफ है। तो मोहन का ग्रैंड फादर क्या समझ, इसकी मदर का फादर, यहाँ पे नीला क्या आएगी, नीला आ जाएगी इसकी मदर का, इसकी मदर का फादर ही बन रहा है, मतलब नाना बन रहा है इसका। तो how is Vikas wife related to Neela. अभी देखो मैंने यहाँ पे, आ, यहाँ पे ये क्लियरली नहीं लिखा कि कौन विकास है कौन प्रकाश है, बट दोनों में से एक आएगा। अब देखो नीला का जो है क्या लगे, क्या रिश्ता होगा, नीला क्या, नीला से किस तरह से रिलेटेड होगा, विकास की वाइफ। तो विकास की वाइफ देखो यहाँ पे क्या आएगा, एक विकास आएगा एक प्रकाश आएगा, तो दोनों में से कोई भी एक जो है, एक्चुअली दोनों ही इसके ब्रदर हैं, तो नीला की क्या बनेगी? दोनों भाभियाँ बनेंगी इनकी जो वाइफ्स होंगी। तो विकास की वाइफ क्या बनेगी उसकी? उसकी बनेगी sister in law, that is भाभी। ये इसका आंसर बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट, आ, तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन। आई होप आपने अच्छे से गो थ्रू कर लिया होगा। तो ज़्यादा कोई लंबी वीडियो नहीं थी, आपको नेक्स्ट वीडियो को भी इसमें गो थ्रू करना है। मैं थोड़ा सा आपको Micro Courses के बारे में बता दूं। Micro Courses क्या हैं? ये छोटे कोर्सेज हैं, ठीक है, छोटे छोटे कोर्सेज। आपको मतलब इसमें पता, इसमें बताया जाएगा कि वीडियो की फॉर्म में, जैसे आप कोई भी टॉपिक करें, ब्लड रिलेशन एग्जांपल लेते हैं, ब्लड रिलेशन की आपको वीडियोस दी जाएंगी। वीडियोस में कंप्लीटली आपको उसमें बताया जाएगा कि किस तरह से आपने इनको सॉल्व करना है क्वेश्चन को, क्या आपकी स्ट्रैटेजी रहेगी। तो वो सारी वीडियोस इसमें रहेंगी जिसमें कि आपको बेसिक से हाई लेवल तक करवाया जाएगा। और साथ ही साथ इन्हीं वीडियोस की आपको पीडीएफ्स मिलेंगी और इन्हीं वीडियोस के साथ में आपको एमसीक्यूज़ भी मिलेंगे, बहुत सारे एमसीक्यूज़, जिससे आप क्या कर सकते हो, आप अच्छे से अगर गो थ्रू करेंगे तो आप एग्ज़ाम में कोई भी किसी भी तरह का क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है, अच्छे से गो थ्रू कर सकते हो। ओके, तो ये जो छोटे कोर्सेज हैं इनके रिजल्ट्स बहुत है। ऐसा देखो, ये जो कोर्सेज हैं बहुत ही कम प्राइसेस पे हैं। आप अगर परचेज़ करेंगे, एक आपने अगर मान लो कोई आ, आपने चिप्स का पैकेट ना लिया तो एक कोर्स आपने खरीद लिया, तो वो जो चिप्स का पैकेट तो थोड़ी देर में ख़त्म हो जाएगा, बट आपका जो कोर्स है, कोर्स आपका जो है आपको टेस्ट को क्लियर करने में, आपको एग्ज़ाम को क्लियर करने में हेल्प करेगा, आपको गवर्नमेंट जॉब दिलाने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी, आप इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फाइंड आउट कर सकते हैं, Micro Courses, माइक्रोवर्स, ठीक है। And interested candidate go through कर सकते हैं। That is all for now. Thank you so much for your cooperation and be sure to like this video and subscribe our channel. Thank you so much.